Welcome students, science के इस चैप्टर का नाम है How Do Organisms Reproduce. सबसे पहले एक काम करते हैं, ये जो रिप्रोड्यूस यहाँ पर वर्ड है इसी पर फोकस करेंगे। देखते हैं कि ये रिप्रोडक्शन का मतलब ही क्या होता है। एक बात बताइए स्टूडेंट्स, आप सब इस दुनिया में कैसे आए? वेल, आपके पेरेंट्स ने आपको जन्म दिया है तभी तो आप एग्जिस्ट करते हैं। अगर हम ये सोचें कि फिर आपके पेरेंट्स कहाँ से आए हैं, वेल, आपके पेरेंट्स के जो रिस्पेक्टिव पेरेंट्स हैं उन्होंने उनको जन्म दिया है तभी वो इस दुनिया में एग्जिस्ट करते हैं। यही तो होता है रिप्रोडक्शन। देखिए, रिप्रोडक्शन एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें एक लिविंग ऑर्गेनिज्म अपने जैसे एक नए लिविंग ऑर्गेनिज्म को प्रोड्यूस करता है। ध्यान दीजिए फ्रेंड्स, जब एक लिविंग ऑर्गेनिज्म अपने जैसे ही एक नए लिविंग ऑर्गेनिज्म को जन्म देता है उसे ही हम कहते हैं रिप्रोडक्शन। यहाँ पर इस डेफिनेशन में समझने वाली बात यह है फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देखिए क्या लिखा है, ऑफ इट्स ओन काइंड, यानी कि अपने जैसा। ये ध्यान देना जरूरी है। देखिए, अब एक एनिमल का अगर केस लें तो एक डॉग फ्रेंड्स एक पपी को जन्म देता है। एक डॉग कभी भी एक ह्यूमन को जन्म नहीं देता, एक ह्यूमन ह्यूमन को ही प्रोड्यूस करता है। इसलिए ये समझने वाली बात जरूरी है कि एक लिविंग ऑर्गेनिज्म अपने जैसे लिविंग ऑर्गेनिज्म को प्रोड्यूस करता है और उसे ही हम कहते हैं रिप्रोडक्शन। मतलब बिल्कुल क्लियर हो गया है फ्रेंड्स। अब एक बात मैं आपको बताती हूँ। देखिए, अभी तक बायोलॉजी में हमने बहुत से लाइफ प्रोसेसेस को स्टडी किया, nutrition, circulatory system, respiration, excretion, सभी लाइफ प्रोसेसेस के केस में हमने देखा कि अगर ये प्रोसेस एक लिविंग ऑर्गेनिज्म की बॉडी में ना हो तो फिर वो सर्वाइव ही नहीं कर सकते, वो मर जाएँगे बिना इन लाइफ प्रोसेसेस के। परंतु रिप्रोडक्शन का क्या? क्या हम रिप्रोडक्शन को एक लाइफ प्रोसेस कह सकते हैं? सोचते हैं इस बारे में, आराम से डिस्कस करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, रिप्रोडक्शन कोई एक ऐसी चीज तो नहीं है जिसके बिना एक लिविंग ऑर्गेनिज्म सर्वाइव ही नहीं कर सकता। बिल्कुल ठीक बात है। अब आप खुद बताइए, अगर एक ह्यूमन रिप्रोड्यूस करने से मना कर दे, अगर एक वुमेन कह दे कि उसे बच्चे को जन्म नहीं देना है, तो वो वुमेन आराम से सर्वाइव तो कर सकती है, क्योंकि रिप्रोडक्शन का सर्वाइवल से तो कोई कनेक्शन नहीं है। परंतु फ्रेंड्स, अगर इस अर्थ पर प्रेजेंट सभी वुमेन ऐसा सोचने लगे तो आप खुद बताइए ह्यूमंस की एग्जिस्टेंस ही खत्म हो जाएगी। यानी कि अगर हम चाहते हैं कि अर्थ पर लाइफ बनी रहे, एनिमल्स, प्लांट्स, ह्यूमंस, इन सब की एग्जिस्टेंस रहे, तो फिर दोस्तों रिप्रोडक्शन का प्रोसेस एसेंशियल बन जाता है। और इसीलिए दोस्तों जी हाँ, हम रिप्रोडक्शन को एक इंपॉर्टेंट लाइफ प्रोसेस का नाम जरूर देंगे। तो हमने बेसिक बातें काफी कर ली हैं रिप्रोडक्शन के रिगार्डिंग। अब एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को देखते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, जब एक लिविंग ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस करता है तब अगर हम सिंप्लीफाइड लैंग्वेज में कहें तो वो एक तरह से अपनी एक कॉपी क्रिएट करता है। अब ऐसे में दोस्तों बॉडी डिजाइन्स में सिमिलैरिटी आती है। जैसे कि आपने नोटिस किया होगा, जब एक वुमेन डॉटर को जन्म देती है तो मदर और डॉटर का बॉडी डिजाइन, कुछ फीचर्स, कैरेक्टरिस्टिक सिमिलर होते हैं। तो ये सिमिलैरिटी कैसे आती है एक रिप्रोडक्शन के प्रोसेस में, हमें इस चीज का पता लगाना है।
होता यह है फ्रेंड्स कि सिमिलैरिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल है डीएनए। डीएनए की फुल फॉर्म होती है डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड। फ्रेंड्स, डीएनए एक ऐसा मटेरियल है जो न्यूक्लियस में प्रेजेंट होता है। अगर डिटेल में स्टडी करें तो देखिए मैं आपको समझाती हूँ। फ्रेंड्स, हम लोगों की बॉडी बहुत सारे सेल्स से मिलकर बनी है। अब सेल्स में प्रेजेंट होता है न्यूक्लियस, ये बात तो हम सबको पता है। न्यूक्लियस के अंदर होते हैं कुछ थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स जिनका नाम होता है क्रोमोसोम्स। इन क्रोमोसोम्स के अंदर एक ऐसा मटेरियल होता है जो इंफॉर्मेशन पास ऑन करता है डिफरेंट सेल्स तक, इसी का नाम है डीएनए। फ्रेंड्स, डीएनए की ही रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है ये सिमिलैरिटी लेकर के आना पेरेंट और फ्रेंड्स उसके बाद जो सन, डॉटर या जो सेल डिवाइड हुए हैं उनके बीच, यानी कि रिप्रोडक्शन प्रोसेस में जो हमें सिमिलैरिटीज दिखाई देती हैं उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है डीएनए। राइट फ्रेंड्स, एक एग्जाम्पल लेते हैं, एक डायग्राम के थ्रू मैं आपको ये प्रोसेस समझाती हूँ। देखिए यहाँ पे मैंने ये सेल लिया है, इसके सेंटर में है न्यूक्लियस, न्यूक्लियस में प्रेजेंट है डीएनए। जैसे ही सेल ने रिप्रोड्यूस किया तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर देखिए किस तरीके से न्यूक्लियस डिवाइड होने की कोशिश कर रहा है दो सेल्स के बीच। जब न्यूक्लियस डिवाइड हो रहा है फ्रेंड्स तो डीएनए की कॉपी क्रिएट होती है और फाइनली रिप्रोडक्शन के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कैसे दो इंडिपेंडेंट सेल्स बन गए हैं और डीएनए की कॉपी क्रिएट हो गई है। यही होता है फ्रेंड्स रिप्रोडक्शन का एक बेसिक प्रोसेस। अब आप ये कह सकते हैं कि फिर ऐसा क्यों नहीं होता कि रिप्रोडक्शन के बाद सेल की एक एग्जैक्ट कॉपी बने, यानी कि ऐसा क्यों नहीं होता कि मदर और डॉटर का फेस या फिर उनकी बॉडी एग्जैक्टली सिमिलर हो। वेल स्टूडेंट्स, ऐसा इसीलिए नहीं होता क्योंकि ये डीएनए कॉपिंग का जो प्रोसेस है ये कंप्लीटली रिलायबल नहीं है, ये एक बायोकेमिकल प्रोसेस है जिसमें काफी सारी वेरिएशंस होती हैं। इन्हीं वेरिएशंस की वजह से फ्रेंड्स आइडेंटिकल नहीं होता कंप्लीट प्रोडक्ट, हमें सिमिलैरिटीज दिखाई देती हैं। एंड इनफैक्ट मैं तो कहूंगी कि ये वेरिएशंस रिप्रोडक्शन के प्रोसेस के लिए बहुत जरूरी हैं दोस्तों। आखिर ये वेरिएशंस कैसे इंपॉर्टेंट हैं, वेल इस चीज का पता तो हमें अगले लेक्चर से चलेगा। तो फिर चलिए फ्रेंड्स, आई होप आपको आज का लेक्चर बहुत अच्छे से समझ आ गया है। अब हम लोग मिलेंगे अगले लेक्चर में।
आई एम श्योर स्टूडेंट्स आपको ये लेक्चर बहुत ही पसंद आया होगा। तो अगर आप अपने हर कंसेप्ट को इतने ही मज़ेदार और इंटरेस्टिंग तरीके से क्लियर करना चाहते हैं तो डाउनलोड कीजिए हमारी PuStack app, जहां पर आपके लिए और भी बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं, जैसे कि sample papers, back exercise solutions, written answers and much more. So what are you waiting for? Download the app now.